Hello friends, welcome to my channel. आज मैं डीप नेक ब्लाउज़ पे परफेक्ट आर्म होल और शोल्डर कितना लेना है स्टेप बाय स्टेप मैं पूरा दिखाऊंगी। और फ्रेंड्स उसके पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में जो बेल आइकॉन है उस पर ज़रूर क्लिक कीजिएगा, क्योंकि नहीं तो कब मैं वीडियो अपलोड करती हूँ आपके पास नोटिफिकेशन नहीं पहुँचेगा। ये जो मेजरमेंट है ये परफेक्ट फिटिंग्स का, अगर आपको फिटिंग्स ब्लाउज़ पहनना है तो ये मेजरमेंट है, अगर आपको थोड़ा लूज़ पहनना है तो उस टाइम पे थोड़ा अलग है। तो देखिए सबसे पहले ये है आर्म होल और ये है शोल्डर। तो आर्म होल देखिए 32 से 34 साइज पे आर्म होल कितना देना है, 5.75 इंच। तो देखिए 5.75, ये देखिए 5.75 कहाँ तक है, यहाँ तक है। ये 6 इंच से आपको दो सूत कम लेना है यहाँ तक, ये है 5.75। तो अगर आपको थोड़ा लूज रखना है तब आप 5.85 या 6 भी रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन अगर आपको परफेक्ट फिटिंग चाहिए तब आपको 5.75 इंच लेना है और अगर आपको रेडीमेड ब्लाउज तैयार करना है तब आपको 6 इंच लेना है। तो जिनको जिस तरह पसंद है उसी हिसाब से लीजिएगा, ले-, लेकिन आप अगर 6 इंच भी रखोगे फिर भी आपका आर्महोल होगा, लेकिन ये 6 इंच लेने से हल्का सा लूज होगा। उसके बाद शोल्डर देखिए, शोल्डर 5.4 इंच से 5.5 इंच है, इतना तक आप ले सकते हो। अगर बहुत ज़्यादा डीप होता है तो 5.4 इंच लेना है, अगर नॉर्मल डीप है 11 इंच तक है तब 5.5 इंच लेना है। उसके बाद 36 से 38 तक या, या आर्महोल आप 5.85 ले सकते हो या 6 भी ले सकते हो। हल्का सा लूजिंग चाहिए तो आप 6 इंच ले सकते हो, नहीं तो 5.85 इंच लीजिएगा। और शोल्डर है 5.5 इंच और 40 से 42 साइज तक ये आपको आर्महोल 6 इंच लेना है और शोल्डर 5.5 इंच। 44 से 46 साइज तक ये आप 6.1 इंच ले सकते हो। अगर, अगर किसी का आर्महोल बहुत ज़्यादा होता है तब 6.2 लीजिएगा, नहीं तो 6.1 इंच परफेक्ट है। और शोल्डर 5.6 इंच। 48 से 50 साइज तक आर्महोल 6.2 से 6.3 इंच लेना है, इससे आगे नहीं चाहिए। और शोल्डर 5.75 इंच से 6 इंच। अगर किसी का शोल्डर बहुत ज़्यादा है तब 6 इंच, अदरवाइज 5.75 इंच देने से हो जाएगा। तो अभी देखिए शोल्डर का मेजरमेंट लेके मैं दिखाती हूँ। जैसे ये थर्टी, थर्टी टू साइज है तो शोल्डर मैं 5.4 रखूँगी, यहाँ तक लिया। उसके बाद आर्महोल लेना है 5.75 इंच, यहाँ तक है 5.75। देखिए कहाँ तक है, 6 इंच से मैंने 2 सूत कम लिया। अब यहाँ से भी लेना है 5.4, फिर इसको मिलाना है।
उसके बाद छाती ये थर्टी टू है, इसका चौथा हिस्सा लेना है एट, एट पे पॉइंट देना है यहाँ तक है। उसके बाद आर्म होल का गुलाई देना है, ये मैं वन पॉइंट वन पे रखूँगी। देखिए मैंने वन इंच लेने के बाद और भी एक सूत लिया इस तरह से। तो अभी हमें देखिए मैं ये इंची टेप से मेजरमेंट करके दिखाती हूँ। यहाँ पे शोल्डर पे हाफ इंच सिलाई पे दाबेगा। सिलाई पे दाबने के बाद देखिए यहाँ से अंदर की साइड से इस तरह से जब आस्तीन जोड़ेगा इस तरह से अंदर की साइड से होगा, तो यहाँ तक होगा इसका मेजरमेंट। तो अभी देखिए थर्टी टू साइज़ पे ज़्यादातर क्या होता है, आर्म होल कितना होता है, फोर्टीन इंच से फोर्टीन पॉइंट फाइव इंच इतना ही होता है। तो यहाँ से मैं इंची टेप को इस तरह से घुमाऊंगी। तो आप देखिए बिल्कुल सेवन इंच सेवन पॉइंट टू तक आया है। तो अगर आपका आर्म होल फोर्टीन पॉइंट फाइव inch है तब आप फाइव पॉइंट सेवन फाइव लीजिएगा। अगर आप आपका फोर्टीन होता है तब आप फाइव पॉइंट फाइव इंच लीजिएगा, तो आपका परफेक्ट हो जाएगा इस तरह। तो इस तरह से आपको आर्म होल का मेजरमेंट निकाल लेना है। तो देखिए यहाँ पे अभी आप थर्टी फोर साइज़ की देखिए, थर्टी फोर का चौथा हिस्सा कितना होता है। तो पहले मैं शोल्डर का मेजरमेंट लेती हूँ, ये फाइव पॉइंट फोर भी ले सकते हो, फाइव पॉइंट फाइव भी ले सकते हो। उसके बाद थर्टी फोर का मैं चौथा हिस्सा लेती हूँ, एट पॉइंट फाइव यहाँ तक है। तो थर्टी फोर पे आर्म होल कितना होता है, फिफ्टीन भी होता है, सिक्सटीन भी होता है, फिफ्टीन पॉइंट फाइव भी होता है। ये बिल्कुल अलग-अलग होता है हर किसी का, तो अपने हिसाब से ये लेना है। तो देखिए अभी यहाँ तक है मेजरमेंट। उसके बाद यहाँ से हमें आर्म होल के लिए मेजरमेंट लेना है। देखिए अभी आर्म होल के लिए कितना देना है, मैं वन पॉइंट टू रखूँगी, यहाँ तक रखूँगी। तो देखिए इसको इस तरह से मिलाना है। तो ये है मेन मेजरमेंट यहाँ तक। तो अभी यहाँ पे मुझे मेजरमेंट लेके देखना है दोबारा से, यहाँ तक होता है।
देखिए 7.5 इंच हो गया है, 7.5 मतलब 15 इंच आया है। तो आपका जितना आर्म होल है आपको उसी हिसाब से लेना है। अगर आपका आर्म होल 15 इंच तक है तब आप सेवन फाइव पॉइंट सेवन फाइव ले सकते हो। अगर उससे ज़्यादा है तब आपको थोड़ा ज़्यादा लेना है। तो इसी तरह आपको हर साइज़ के लिए मेजरमेंट लेना है। सेम प्रोसेस है, कुछ अलग नहीं है। इस तरह से आप किसी की भी आर्म होल की मेजरमेंट ले सकते हो बहुत ही ईजिली। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर आपको मेरे आज की वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।